जहां एक और डिजिटल टेक्नोलोजी को दूर्पियोग हो रहा है देजिटल टेक्नोलोजी देशवासियों के लिए कुरोना काल में बर्दन साबित हुई है। जिला बाजबा आईटी सेल के संयोजक बिक्रम मट्टू ने मीडिया को दी उन्होंने बताया कि देश के बरदान मंत्री नेरेंदर मोधी ने जिस डिजिटल यूग का सपना देखा था उस यूग का प्रारम हो चुका है आज जाहितातर कार्या डिजिटल माध्यम से हो रहे ह जिला बाजबा आईटी सेल के संयोजक बिक्रम मट्टू ने बताया कि करोना काल में जो बच्चों की जिक्षा पूर्ण रूप से ठप हो चुकी थी तब केबल डिजिटल माध्यम से ही उन्हों सिक्षा देना समब हो पाया उन्होंने कहा कि आज छोटी से छोटा कार्या भ कर एक शीरिस्त का ब्यपार भी डिजिल माध्यम से किया जा रहा है सोशल मीडिया के माध्यम से बर्चुल दुकाने चल रही है जिसकी बज़ा से ब्यपार की कोई सीमाई नहीं रह गई है कोई बीव्यक्ति किसी भी तरह की जानकारी और उत्पात खरीद या बेच सकता है उन्होंने कहा कि कुछ चंद लोग इस टेकनोलोजी का गलत उपयोग कर रहे हैं लेकिन जाइदा तर लोग इस डिजिटल टेकनोलोजी का फायदा उठा कर लाब कमा रहे हैं हम लोग अपना बिजनस भी चला सकते हैं हमारी काफी ऑनलाइन शॉपिंग चीजें हैं जो हमारे वटसेप पे भी आप इंटर्डूज हो चुके हैं फेस्बूक के उपर हमारे फैन पेजिजिस हैं जिसके उपर लोग अपना शॉप्स भी चला पा रहे हैं टूटर हमारी एक आसी चीज है जिसका जो रीच है वो मिल्लियंस ओफ पीपल्स के अराउंड विदिन सेकेंड पहुंचने में वो कामयाब होता है अगर हमारा कुछ पोस्ट है या कोई हमारा आश्टेक है अगर उसको ट्रेंड करते हैं तो वो मतलब एक बिल्कुल सिंगल पोस्ट से वो मिल्लियंस ओफ पीपल तक रीच कर पाता है अगर आप एक छोटा कोई अगर इंडस्ट्रिलिस्ट भी है या कोई किसी का एक शॉप भी है तो वो अपना एक एक इकमर्स प्लैट्फों पूरा डिजिटल वे में इस टेक्नोलोजी के हल्प के थूँ अपना क्रेट कर सकता है उसको जरूरी नहीं है कि वो अपनी शॉप पर ही सबको बलाए वो डिजिटल ही आपका अपना पूरा शॉप क्रेट करके वो सारे में सर्कुलेट कर सकता है और उसका जो रीच भी है वो भी मिल्लियंस ओ पीपल के पास है अगर कोई अपना नही नही एक शॉप चलाना चा होता है इसलिए वो www का वर्ड फ्रेज यूज होता है उसके लावा जो सोचल मीडिया के प्लैटफॉर्म्स है हमारे अगर मालो हम फेस्बूक की बात करें हमारा अपना फैन पेज होता है उसके उपर हम फैन पेज को यूज करके अपना बिजनस परमोट कर सकता है अभी डि झाल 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 झाल